दोस्तो सुन्देयां एंतन जेक्व दी लिखी कहाणी दी कोर्स गरल दा पंजाबियन वाद गौन वाली कुडी इस कहाणी दा पंजाबियन वाद चर्ण गिल ने गीताई ते वाज है मेरी यानी जक्सीर थी जिस जमाने विचो जवान ते सोनी सी ते उस दी वाज चंगी दमदार सी एक दन उस दी गर्मिया वाली कोटी दे बारी वरांडे विच उस दे कोल उस दा दिवाना निकोलाई पेतरो विच कोपला को बैठा सी लोड़ी जी गार्मी ते कुटन सी कोलपा कोव खाना खाके हटया सी तो उसने कटिया श्राव जी पूरी बोतल डगारी होई सी उसा मुड बड़ा खराव सी ते तबियत कुछ पस्त सी दोमें एक्के बेठे सान ते रीक रे सान के गार्मी का ठोवे ते हवा खुरी विच निकलना अचानक दरवाद से ते कांटी वजी कोलपा कोव जो कोट उतार के स्लीपर पेनी बेठा सी उच्छल पया ते सवाली या लहजे विच पाशा वाल वेखन लगया दाकिया होना जा मेरे नालदियां कुडियां विचे कोई एक होवेगी गौणवाली ने कहा कोलपा कोव नो इस गल्दी परवाद नहीं सी के दाकियाए जा पाशा दी मंदलीदियां लड़किया पावी कोई भी उसनो उत्ते देख लवे तामी एतिहात वजो उसने अपने कपड़े समेटे ते नालदे कमरे विचे चलया गया पाशा दरवादा खुलन ली दोड़ी ओ बड़ी हैरान होई के दरवादे ते नाहीं कोई डाकिया सी ते नाहीं मंदली दी कोई कुड़ी संगो एक अजनबी जवान ते हुसीन औरत खड़ी सी जो अपने लबास विचे देखन पाखन तो कोई जंगी ते शरीफ औरत लग दी सी पीला जेहा रंगते साच ड़या होया सी जवे कोई खड़ मी पौड़ी तो ते जी नाल चड़के आया होई की गाल है पाशा ने पुच्छा अजनबी औरत ने जवाब दें दी बजाए एक दम कदम अगे वदाया तसलीनल कमरेदा जाइजा लेा ते इस अंदाज विच बैठ गई जमें थकान ते शायर बमारी दी वाजानल खड़ी न रह सक दी होए फिर देर तक बोलन दी नकाम कोशिश विच उस दे जर्द बुल कम दे रहे आखिर उसने पाशा वाल अपनिया वड़ीया वड़ीया लाल अत्रूप जिया पलका उठा के पुच्छा मेरा पती कि थे है पती पाशा ने आश्टा जहे किया ते अचानके न डर गई के हथ पैल ठंडे पै गई ते कामदे होए उसने दोहराया कौन पती मेरा पती निकोलाई पेत्रोविच कोलपा गोव नहीं मेडम मैं केसे पती नूँ नी जान दी एक पल खामोशी विच गुजरया अजनबी आउरत ने कई वार अपने पीले बुलना होते रमाल फे रहा ते अंदर ला कामबाद बंदे होए सारो की रख्या पाशा हुदे सामने बहुत दी तरा अहिल लखडी हैरत नाल दैशत नाल उस दा मूव एक रही सी अच्छा तो तेरा मतलब वो ओए थे हैं नीगा उस वारत ने सक्त आवाज विच खास तरा मुस्क्रा के पुच्छा मैं नी जान दी के तु की दे बारे पुच्छी जानी है तुकना उनी है कटिया है नीच है अजनबी पाशावाल नफर्त ते हेकार ते दी नजर नल देख दी हुई बड़ बड़ाई हाँ हाँ तुकना उनी है शुकर है के आखर में नू एक एंदा मुक्छा मिला ए महसूस करके के गुसे पर यां अक्छा गोरिया नाज कुंगला वाल स्या पोश औरत नू मैं के नहुनिया ते पैड़ी नजर रहूं दी है पाशा नू अपनिया परिया परिया लाल गला नक दे दाग ते मत्थे ते बिखरिया हो यां लिटा जो कंगी नालवी काबू नहीं हुन दी असन उते शर्माँ लगी उतनू ख्याल आया के जेकर मैं पतली हुन दी ते मेरे चेरे ते पौडर ते मत्थे ते वालां दी चालर ना हुन दी ता एग अल लुक जान दी के मैं शरीफ नहीं है ते इस अजनबी रहास्त में या औरत दे सामने इननी डरी डरी ते शर्म शार ना हुन दी औरत ने अगे के हा मेरा पती कि थे है वो इथे हुवे ना हुवे में नूगी फार्क नी पेंदा पर मैं तेनू दसना चांदी है के हिरा फिरीदा पता लाग गया है ते उस दी तलाश हो रही है पुलीस उसनों गिर्फतार करने चांदी है ते सब तेरी हाँ तेरी कारस्तान नी है और तुठी ते बेचनी ते मारे कमरे विच टैलन लगी पाशा उसनों वेक रही सी ते इस कदर डरी होई सी के उस दी सामज़ विचे कुछ नहीं आ रहा सी बस एक वर उस दी उगसो के मेल जावे तो आजी गिर्फतार हो जाएगा औरत ने किया जिस विचो गम ते गुसा टपकदा सी मैं खूब जान दियां एस अब किस देल अच्छने कमीनी गंद कमजात वेस्वा उस औरत दे बिलना वेचे तनाऊ सी तो उस दानक हिकारत नल चड़या होया जी मैं बेवसा एक मीनी ओरत एक बिशर्म ओरत तु सुन दी है मैं बेवसा हाँ तु मेरे डल तगड़ी है पर मेरी ते मेरे बच्चन दी हफाज़त करन वाला उपर वाला और खुदा सब कुछ देख दाए ओ इनसा पसांद है एक एक अत्रू जो मैं वहाँ आई राता जो मैं जाग जाग की गटियाने ओ इस सब दा हिसाब तेरे कुलों लवेगा वक्त आवेगा के तु मैंनों याद करेंगी फिरो चुप हो गई ते एक कमरे विचे टैल टैल के हाथ महल रही सी पाशा हरान परिशान उससा मूँ वेख रही सी उसनों तो डुकू सी के ज़रूर कोई मसीबत टैन वाली है मैडम मैंनों कुछ नहीं पता एक इंदे होई उदियां अक्खा में चो मैंनों पता है को मीना पर तो रुजाना तेरे को लंदा है अच्छा चल ठीक फिर दास मेरे कोल ता बहुत मुलाकात थी हम देने पर मैं किसनों मजबूरता नहीं कर दी ओविया दी महर्जी दे मालक है ठीक है पर मैं कहीं नहीं कि हेरा फिरीदा पता लाग गया है उसने दाफ्तर वेच कबले बादी की दिया ओवी तेरे वरगे के गई गुजरी चीज दी खत्र तेरे करके उन्हें जुर्म गीता है ओव और ते खाल खत वेच रुख गई ते कड़क के बोली मैं जान दीया तेनू सूलनल कोई सरोकार नी तेरा कामता मेरे ते आफ्त टौनाए पर मैं फिर भी सोच दीया तो इन्हीं गुरी होई कि में हो साक दीया कि तेरो कोल इंसानियत उका ही ना बची होवे उधी पतनी है बच्चे ने जेकर उसनों सजा हो गई ते मेंनों जलावतन कार दिता गया अई तब पुखे मर जांगे बच्चे ते मैं देख हजेवी मोकाई ओ ते मैं ऐसी कंगाली ते जिल्ला तो बाच जामा गए जेकरोना नों नू सो रूबल दिते जान ता ओ उदा पिच्छा छाट देन गे बस सिर्फ नौ सो रूबल दि काला है पाशा ने नर्माई नल पुखे केड़े नौ सो रूबल मैं नी जान दी मैं कोई नौ सो रूबल नी लए मैं तेरे तो नौ सो रूबल कदो मंग दिया ना तेरे को लईने पैसे हैगे ते ना ही मैंनू तेरे रुपईयादी लोड ए मैं ता तेरे तो कुझ खोर मंग दिया मर्दाम तोरते तेरे वरग्या औरतानू बहुत कीम्ती तफ़ा दिन देने मैंनू सिर्फ ओ चिज्जाँ वापस दे दे जो मेरे पती ने तेनू दित्नी आने हो मैडम उने मेनू करे कुझ नी दित्ता हौली हौली औरत दा मतलव समझ के पाशा ने वावेला करना शुरू कर दित्ता आखिरो रुपईया गित्थे गया उसने जो अपनी ते मेरी ते दूसरा ते दौलत लुटाई उस अब कित्थे गई देख मैं तेरी मेंत कर दिया गुस्ते वेच बेकाब हो के मैं तेनू गनियागला किन्या उन्ही दी माफी माँग दिया मैं जान दिया तेनू मेरे नाल नफर्त होएगी पर जिते तेरे वेचे जरा भी हम दर दिये तो मेरी हालत दी कल्पना कर मैं तरिगा मैंनता कर दिया ओ सार गाची जा मेन्नू वापस दे दे कुझ सोच के पाशा ने मोडे लाई ते केहा मैं खुशी-खुशी दे दि पर खुदा गवाई उसने मेन्नू कदे कुछ भी ने दिता मैं सोखा निया मेरा यकीन कर बेशक तू साच कहनी है मैनो हाँ हुने त्याँ चाया उसने मैनो दो मामूली चीजां देती हैं सन जितू कहें तो मैं अतनु देदनी है पाशा ने शिंगार मेज जाएक खाना खोल लिया ते इस विच्चो एक खोखली सोने जी चूड़ी ते एक हलकी याकोती अंगूठी कर दी आलो मैडम और ता चेरा तमतमा उठ्या ते गुसे नाल कंबल लगया उन्हें ये हरकत चंगी ना लगी एक ही दे रही हैं मैं खैरात नहीं मांग दी ओ चीजां मांग दी हैं जो तेरियां नहीं जो तु मेरे कमजोर ना खुश पती नू बेसकूफ बनागे हथ्यान जाने वीरवार दी रातनों भी मैं तेनू बंदरगाते उसनाल देख्या सी तु ता कीमती ब्रोश ते चूड़ियां पेनिगा हो जासी मासूम बानता कोई फाइदा नहीं आखरी बार पुश दियां चीजा में नू देवेंगी या नहीं पाशा ने नाराजगी महसूस करते हैं तु मही कमाल कर दियां मैं तोनू यकीन दोनी यां इस चूड़ी तेंगूठी दे लावा मैं तेरे निकोलाई तो किसे चीज दी शकल नहीं वेखी मेरे लिए उ सिर्फ केक लाया करदा सी अजनभी ओरता हसी केक? बच्चे करे रोटी दी बुर्की नु तरसे देने ते ते तेरे लिए केक लाया जान देने ते चीजां वापस कान तो इनकार कर दी है तू जवाब ना मिलन ते ओरत बैठ गई ते हवाच नाजर गाड़ के सोचन लगी हुनकी कीता जावे जे नौसर उबल ना मिले तो बरबाद हो जाएगा ते बच्चे ते मैं भी बरबाद हो जावागी इस जलील औरत नो मार सुटा जा इस दियां के गोड़े टेक देमा औरत ने रमगाल मूते रख्या ते होंके ले लगे मैं ते रिगा में इंता गार दिया तो मेरे पती नो लुट्या बरबाद किता हुनस्दा बचा भी कर चल जिते नोदी फिकर नहीं पर मेरे बच्चे इना बच्चा ने तो तरह कुझ नहीं विगाड़या पाशादिया नजरा विच्च पुखेते बेहाल सड़कुते खड़े होई बच्चा ने तस्वीर कुम गई तो उस्दा मनवी पर आया मेड़म तुसी दसो मैं की गरा तुसी कहन दे हो के मैं जलील है रोटी ते कवास ते बड़ी मुश्किल नाल गुजारा कर दियाने निकोलाई बड़ा विदवान ते वदी आदमी है इसलिए मैं उस दी आउपक्त कीती श्रीफ आदमियारी खातरदरी करना सदा फर्द है मैं ओही चीजा मांग दिया ओचिजा मेरे हवाले कर दे मैं तेरे तरले बनी आ मैं तेनो अपने ताइं जलील कर दी आ कही ता मैं गोड़ा पर ने चुक जावा जिके तरह एमी जी कर दाए ता मैं एमी करनू ते आरा पाशा ने खौल के चीख मारी ते हाथे लाए उसनों ख्याला है कि सचमुचे पीली रंगत वाली हुसीन और्थ जो अजेहे उत्तम अंदाज लाण गल्ला कर रही है जिमें स्टेज दे अदाकारी कर रही हुए दरसल शान विखान अपने ताइं उच्चा करना तवाइफ कुड़ी नों जलील कारन देनी ये तनल उससे अगे गुड़्यां परने तक चुक जाएगी पाशा ने एक खापूंच के गिया ठीक है मैं तो नों चीजां दे देनी है शौक ना ले जाओ पर ये निकोलाई ने नहीं देती है होड सहभाने दितिया ने जिवें तो नों चंगा लगे फिर अलमारी दो परला खाना खोल लिया एक हीरे दी ब्रोश एक मुंगियां दा हार कुझ अंगूठियां दे चूडियां कड़ियां ते सब और ते हवाले कारते दिया जी चाहे ते ननों लेड़ा पर तेरे पती ने मैंनों कुझ नहीं देता इननों लेजा ते मीर बान जा गोड़्यां परने चूगंदी थमकी तो पीड़त पाशा केंदी रही जे कर तो साच मुझ कोई शरीफ औरत उस दी पतनी है ता उनों अपने को रख जी हाँ मैंनों भिलाउन नहीं गई ओ अपने आप मेरे को लाया सी अत्रों विचो सब दा जायजा लेके ओ आरत बोली परेज़ा काफी नहीं हिन ना देता पांसो रूबल भी नहीं मिलने पाशा ने जोस वेचा के खाने विचो एक सोने दी कड़ी एक सिगार के इस एते हाथ दे बटन काड़ के सूट देते ते फिर हाथ उठाके गई हा हुन मेरे कोल कोज नहीं रहा चाहे दा तलाशी लेला और ते ने ठंडा सा पर रहा काम दे होया थानाल सब चीजां एक और माल विच बनिया ते चुपचाप उठके चली गई शुकराने था कुई संकेत था कभी न दिता नाल दे कमरे दा दरवाजा खुल्या ते कोल पाको अब दाखल होया उस दा चेरा उतरा होया सी ते सिर कब राहट नाल हिल रहा सी जिवे उसने कोई बहुत कोड़ी चीज खा लई होवे त्यक्खा विचो अथ्रू चल करेशन पाशा ने उस वल चप्ट के पुछा तुसी मैनू केड़े तौफे दित्ते सी कदो दित्ते सी जरा दस होता सही कोल पाको अब ने सिरह लाके जवाब दिता तौफे इनना दिगा लचाड अल्ला अल्ला ओ तेरे गिरोई अपने ताइं जलील किता पाशा ने फिर चीज के किहा मैनू दसो तुसी मैनू केड़े तौफे दित्ते सी गजब खुदारा ओ एक श्रीफ और्त इनी खुदार अजही पाक ओ एक कोठे दी और तक गोड़े परने चुकंते उतारे उसी ते इस सब मेरे करके ओदा इम्हाल मैं कीता अपना सिरहाथ फिच लेके ओ बुकन लाग पया अपना एक सूर मैं कदे नी पूल सकाँगा अपने एक खता कदे माफ नी कर सकाँगा मेरे को दूड़ हो जा नीच जात उसने नफर्त परिच्री की नल पाशा को लोखटके ते कामबदे होई हाथ थानल सुन तक गादे के के हा गजब खुजादा ओ गुड़्या परने चुकंन उतारू सी उसने जल्दी नल कपड़े पैने ते हिकारत नल पाशा नू तका दे के दर्वादे वाल वड़या ते बाहर निकल गया पाशा लेट गई ते जोर जोर नल विरलाब कारन लगई उसनो अफसोस हो रहा सी कि उसने पामनावा वेच वैगे अपनी चीज़ां क्यों दे देतीया ते उसनिया जखमी पामनावा तड़ परिन्यसन उसनो ख्याल आया के किस तरह तिन साल होई एक सदागर ने उसनो अकारन हाँ उक कही बिना किसे कारन उसनों को टैसी तो उपेलना कदे मी इनना फुट फुट के नहीं लोई सी दोस्तो तुसी सुन रहे सी एंतन चेकव दिली की कहानी दि कोर्स गरल दा पंजाबी अनवाद गोण वाली कोड़ी इनवाद चर्न गिलजी नगी थाए ते वासी मेरी यानी जक्सीर दी